NCB ने बुधवार को सुशांत सिंह राजपूत की जांच से जुड़े ड्रग्स केस में उनकी गर्लफ्रेंड रिया चक्रवर्ती और चौंतीस अन्य लोगों पर बॉलीवुड की हाई क्लास सोसाइटी में लोगों को ड्रग्स सप्लाई करने का चार्ज लगाए हैं। वहीं सुशांत सिंह राजपूत की बड़ी बहन प्रियंका सिंह एक टीवी न्यूज चैनल पर इंटरव्यू के दौरान एनसीबी पर गंभीर आरोप लगा डाले। इस दौरान उन्होंने बात करते हुए कहा कि उनका भाई आत्महत्या नहीं कर सकता। प्रियंका सिंह ने कहा कि उन्होंने तीन दिन पहले सीबीआई के जांच अधिकारियों को पत्र लिखकर अपने भाई की मौत की जांच की स्थिति पर रिपोर्ट मांगी थी, लेकिन अभी तक कोई प्रतिक्रिया नहीं मिली। प्रियंका सिंह का एक टीवी चैनल को दिया गया इंटरव्यू एनसीबी द्वारा रिया चक्रवर्ती को लगाए गए आरोपों के बाद आया है। एनसीबी ने अपनी चार्जशीट में रिया चक्रवर्ती पर सुशांत सिंह राजपूत की अत्यधिक नशीले दवाओं की लत की सहायता करने और उसे बढ़ावा देने का आरोप लगाया था। इंटरव्यू के दौरान सुशांत सिंह राजपूत की बहन प्रियंका सिंह ने कहा कि वो न्याय के लिए इस लड़ाई को अंत तक लड़ेंगी। उन्होंने आरोप लगाया कि बॉलीवुड में एक वर्ग सुशांत सिंह राजपूत की तरक्की से नाखुश था और उनके करियर को समाप्त करना चाहता था। उन्होंने ये भी पूछा कि मीडिया ने इस तथ्य को उजागर क्यों नहीं किया कि एनसीबी ने अपनी चार्जशीट में आरोप लगाया है कि ड्रग मामले के सभी 35 आरोपियों ने हाई सोसाइटी और बॉलीवुड को ड्रग्स खरीदने, बेचने और वितरित करने की साजिश रची। समाचार एजेंसी एएनआई ने एनसीबी द्वारा चार्ज की जानकारी देते हुए लिखा, एनसीबी ने रिया चक्रवर्ती पर आरोप लगाया है कि रिया ने सैमुअल मिरांडा, शोभित चक्रवर्ती और दीपेश सावंत और अन्य लोगों से कई बार गांजे की डिलीवरी ली और उन डिलीवरी को दिग्गज अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत को 2020 में भुगतान करने के दौरान सौंपने के लिए विशेष एनडीपीएस अदालत में रिया चक्रवर्ती के खिलाफ ड्राफ्ट आरोप प्रस्तुत किए हैं। वहीं रिया चक्रवर्ती के अलावा उनके भाई शोभित चक्रवर्ती और सुशांत के फ्लैटमेट सिद्धार्थ पिठानी को भी आरोपी बनाया गया है। एनसीबी के अनुसार रिया पर गांजे की एक छोटी मात्रा को खरीदने और उन्हें वित्त पोषण देने का भी आरोप लगाया गया है। आपको बता दें, एनसीबी ने 14 जून 2022 को अपने बांद्रा स्थित फ्लैट पर मृत पाए गए अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की जांच को पुलिस ने आत्महत्या का मामला मानकर जांच शुरू की थी, लेकिन बाद में मौत से जुड़े अन्य कारणों के चलते एनसीबी ने बॉलीवुड और टीवी इंडस्ट्री में डिलीवर होने वाले नशीले पदार्थों की भी जांच शुरू की थी।